Hello everyone, this is Dhananjay Singh. Welcome to Arts Study Made Easy. As you know that we have started history series of class 7th. This is the fourth lecture of chapter 6 that is Town Traders and Craft Persons. ये हमारा चौथा लेक्चर है। इससे पहले इस चैप्टर में हम लोगों ने तीन लेक्चर कर रखा है। अगर आपने पिछले तीनों लेक्चर्स को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के आप पिछले तीनों लेक्चर्स को एक्सेस कर सकते हैं। आज का हमारा टॉपिक है Traders big and small, जो बड़े और छोटे दोनों टाइप के जो व्यापारी थे उसके बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे। There were many kinds of traders, बहुत सारे टाइप के Traders हुआ करते थे। इसमें एक बंजारा ट्रेडर होते थे जिसके बारे में हम लोग Chapter 7 में पढ़ेंगे। इसके अलावा सेवरल Traders होते थे, यानी कि बहुत सारे अलग-अलग जो व्यापारी होते थे, Traders होते थे। Specially horse traders form associations with headman who negotiated on their behalf with warriors who bought horses. होता यह था कि जैसे स्पेशली देखा जाए तो हॉर्स Traders में जो घोड़े का व्यापार करते थे तो वो अपना एक एसोसिएशन बना लेते थे, यानी कि घोड़ों के व्यापारियों का एक ग्रुप बना लेते थे और उसका एक मुखिया होता था, यानी कि गांव वाला जो अभी वाला मुखिया है वैसा ही उसका एक हेड होता था। अब उसमें इलेक्शन वगैरह मत समझ लीजिएगा, सीधा एक को चुना जाता था। उसका काम क्या होता था, डील करना, यानी कि वैसे जो योद्धा हो गए, राजा महाराजा जो घोड़ा खरीदते थे या जो सामंत घोड़ा खरीदते थे, तो वो जो हेडमैन था ना, मुखिया, इन लोगों की तरफ से जा कर के घोड़ों का डील करता था कि हाँ इतने पैसे में इतने घोड़े मिलेंगे, ये सब उसका काम होता था। Since traders had to pass through many kingdoms and forest, अब जो ये व्यापारी होते थे तो जब ये एक जगह से दूसरी जगह व्यापार करने के लिए जाते थे तो इनको बहुत सारे राज्यों से, बहुत सारे जंगलों से पास करना होता था, तो थोड़ा खतरा रहता था। तो इसलिए क्या करते थे ये लोग कैरावंस में ट्रेवल करते थे। कैरावंस यानी कि एक कारवा होता था, इनका ग्रुप होता था, इसमें बहुत सारे Traders होते थे एक साथ। और ये लोग क्या करते थे, गिल्ड बनाते थे। गिल्ड यानी कि अपना एक समिति बनाते थे, ठीक है, समिति यानी कि बहुत सारे लोगों का एक कम्युनिटी बनाते थे, ताकि ये अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर सके, यानी कि इनका जो भी, जो भी इंटरेस्ट था उसका ये लोग रक्षा कर सके, अपना काम जो भी है उसको ठीक से चला सके। There were several such guilds in South India from the eighth century onward. तो दक्षिण भारत में जो है 8वीं शताब्दी के बाद से ऐसे बहुत सारे गिल्ड्स बने, जिसमें दो फेमस गिल्ड थे, एक मणिग्रामम और दूसरा नानादेशी। These guilds traded extensively both within the peninsula and with South East Asia and China. ये जो गिल्ड्स थे साउथ में, साउथ इंडिया में, ये लोग जो है पेनिनसुलर पार्ट में तो ट्रेड करते ही थे, जो पठारी पार्ट था। अब ये पठारी पार्ट मैं हिस्ट्री में नहीं बताऊंगा, इसके लिए आपको ज्योग्राफी पढ़ना पड़ेगा, तो आप जाके ज्योग्राफी में पढ़ लीजिए क्योंकि लेक्चर लंबा हो जाता है। इसके अलावा जो साउथ ईस्ट एशिया है, ठीक है, साउथ ईस्ट एशिया यानी कि इंडिया का जो, अ, इंडिया बोल रहे हैं, एशिया का जो साउथ और ईस्टर्न वाला पोर्शन है, जिसमें आपको म्यांमार से लेकर के उधर लास्ट तक, अ, थाईलैंड हो गया, उसके बाद इंडोनेशिया हो गया, ये सब जो कंट्रीज का जो लगातार ग्रुप है, फिलीपींस हो गया, ये सब साउथ ईस्ट एशिया में आता है। आप जा कर के गूगल अर्थ ऐप डाउनलोड कर लीजिए और उसमें आप एक एक लोकेशन को खुद से देखिए। इससे क्या होगा कि आप एक लोकेशन को एक बार अगर आप देख लेंगे ना खुद से सर्च करके मैप पे, तो वो आपको ज़िंदगी भर याद रहेगा। ये सब ऐसा चीज़ है ना, ये आपको पूरी ज़िंदगी काम देगा। अभी आप मतलब से, सेवन क्लास में है तो आपको लगेगा कि नहीं ये क्या उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आगे जाकर के ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। चाइना तो आपके पड़ोस में है तो ये तो आपको पता ही होना चाहिए। तो ये जो गिल्ड था वो इन लोगों से ट्रेड किया करता था। There were also communities like the Chettiars and the Marwari Oswal who went on to become the principal trading groups of the country. इसके अलावा कुछ और ग्रुप थे जैसे चेतियार थे, मारवाड़ी ओसवाल थे, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग ग्रुप बन करके उभरे अपने देश के। गुजराती ट्रेडर जिसमें इंपॉर्टेंट कम्युनिटी इंक्लूडेड थे जो कि हिंदू बनिया का, मुस्लिम में बोहरा का, ये लोग ट्रेड करते थे किससे, तो ports of the Red Sea, यानी कि रेड सी का जो पोर्ट था। अब आपका काम है रेड सी जा कर के आप मैप पे देख लो, एक बार देख लोगे आप ज़िंदगी भर नहीं भूलोगे। तो रेड सी को आप गूगल अर्थ ऐप डाउनलोड करो और उस पर जा कर के देखो कहाँ है। तो उसके किनारे जो भी पोर्ट होते थे तो वहाँ पे, वहाँ से इनका मतलब व्यापार हुआ करता था। इसके अलावा पर्सियन गल्फ से, ईस्ट अफ्रीका, अफ्रीका का जो ईस्टर्न पार्ट है वहाँ से, उसके बाद साउथ ईस्ट एशिया, चाइना, इन सब से जो है इनका व्यापार होता था। ये लोग क्या करते थे, टेक्सटाइल्स को और स्पाइसेस को इन पोर्ट्स पे ले जा करके बेचा करते थे और एक्सचेंज में यानी कि स्पाइस यानी कि मसाले और टेक्सटाइल्स के बदले जो है वहाँ से ये गोल्ड यानी कि सोना और आइवरी, हाथी का दांत जो है ये अफ्रीका से लाते थे। And spices, tin, Chinese blue pottery and silver from South East Asia and China. और साउथ ईस्ट एशिया से जो है इनका स्पाइस, टीन, उसके बाद वहाँ के ब्लू पॉटरी और सिल्वर वगैरह का व्यापार होता था। The town on the west coast were home to Arab, Persian, Chinese, Jewish and Syrian Christian trader. तो जो वेस्ट कोस्ट यानी कि भारत का जो, जो भी वेस्ट कोस्ट है, ठीक है, वेस्टर्न कोस्ट, तो वो एक तरह से होम टाउन बन गया था, घर बन गया था, क्योंकि वहाँ से व्यापार बहुत ज़्यादा होता था। जैसे अभी इंडिया का वेस्ट कोस्ट आप समझ लीजिए, जो गुजरात हो गया, जो महाराष्ट्र हो गया, गोवा हो गया, उसके बाद कर्नाटका हो गया, केरला हो गया, ये इंडिया का वेस्टर्न कोस्ट है, ठीक है। उसकी, उसी की तरह उसका ईस्टर्न कोस्ट है जहाँ पे आपको तमिलनाडु मिलेगा, उसके बाद उड़ीसा वगैरह मिलेगा, तो वो ईस्टर्न कोस्ट पे है, वेस्टर्न कोस्ट का बात हो रहा है। तो उस ज़माने में ये क्या हो गया, होम हो गया। यहाँ पे अरबी लोग, Parsi, Chinese, Jewish, Syrian Christian वगैरह आते थे, रुकते थे। क्यों? क्योंकि वे लोग ट्रेड करते थे। Indian spices and cloth sold in the Red Sea ports were purchased by Italian traders and eventually reached European markets, fetching very high profit. जो इंडियन स्पाइसेस थे, इंडिया का जो मसाला था और यहाँ का जो कपड़ा था, वो रेड सी के पोर्ट पे चला जाता था और वहाँ पे जा कर के इटालियन Traders जो है इसको ख़रीदा करते थे वहाँ से, और ये जो है वहाँ से यूरोपियन मार्केट में, यूरोपियन जो कंट्री है, जो कि आप अभी तो ये जो इंग्लैंड, लंदन वगैरह है ब्रिटिश कंट्री, वो तो यूरोपियन यूनियन से बाहर हो गया है। हालांकि वो कंट्री यूरोपियन महाद्वीप में, सॉरी यूरोपियन कंटिनेंट में ही आता है, ठीक है।
तो इसके अलावा और जो भी कंट्री है, फ्रांस है, जर्मनी है, तो इन सब के मार्केट में जो है उस टाइम जाया करता था और वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट होता था। आप एग्जाम्पल में देख लीजिए, वास्को डी गामा जो है इंडिया में आए थे चौदह सौ अंठानवे के आसपास, ठीक है, चौदह सौ अंठानवे में ही। तो यहाँ से जो मसाला खरीदे थे ना, तो जब वो सीप भर मसाला यहाँ से भर करके लेके गए थे तो वहाँ पे साठ गुना ज़्यादा मुनाफा हुआ था उनको। तो इसी से आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि कितना मुनाफा होता था यहाँ से मसाला ले जा करके वहाँ पे बेचने में। Spices grown in tropical climates, tropical climate में जो मसाले उगते थे जैसे कि pepper, cinnamon, nutmeg, dried ginger, ये सब हो गए एक इम्पोर्टेंट पार्ट बन गए यूरोपियन कुकिंग का। And cotton cloth were very attractive. तो यहाँ का जो मसाला है ना वो यूरोप में काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गया और यहाँ का जो कॉटन था आज भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है, यूरोप में काफ़ी अट्रैक्टिव हुआ करता था। और उस ज़माने में तो और जगह पे इतना ज़्यादा प्रोडक्शन होता नहीं था, तो इंडियन कॉटन का काफ़ी ज़्यादा डिमांड था और ये कॉटन काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव भी हुआ करता था। इससे क्या हुआ, यूरोपियन का जो ध्यान है, यूरोपियन जो Traders थे उनका ध्यान जो है इंडिया की तरफ खींचा हुआ चला आया। We will shortly read about how this change the face of trading and town. हम लोग बाद में जो है इसके बारे में पढ़ेंगे कि कैसे इसके बाद टाउन वगैरह और ट्रेडिंग में बहुत ज़्यादा बदलाव आया। इससे पहले हम लोग काबुल के बारे में थोड़ा सा देखते हैं। तो काबुल जो है वो अभी अफगानिस्तान में है, ठीक है। अफगानिस्तान का काफ़ी सारा नाम आप अभी करंट अफेयर्स में सुन रहे होइएगा, न्यूज़ में सुन रहे होइएगा कि तालिबान वगैरह से रिलेटेड न्यूज़ की तालिबान कैसे अमेरिका को मतलब वहाँ से अमेरिका जब एग्जिट किया तो तालिबान जो है वहाँ पे अफगान का जो गवर्नमेंट था, ठीक है, उसको हटा करके वहाँ पे सत्ता काबिज कर लिया। तो ये वहीं काबुल का बात हो रहा है, लेकिन ये बहुत पुराने टाइम का बात हो रहा है, अभी का मत समझ लीजिएगा। तो वहाँ का जो फिजियोग्राफी है, यानी कि वहाँ का जो जगह है वो काफ़ी रगेड है, माउंटेनियस है, बहुत ज़्यादा पथरीला पहाड़ी टाइप का है लैंडस्केप वहाँ का। काबुल जो कि आंध्र सॉरी आंध्र प्रदेश बोल रहा हूँ, अफगानिस्तान में है, ये पॉलिटिकली और कमर्शियली यानी कि राजनैतिक दृष्टि से और व्यापार के दृष्टि से जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट टाउन बन गया, ठीक है। कब? सिक्सटीन सेंचुरी के बाद काबुल और कंधार दोनों जो है अफगानिस्तान में है। तो ये लिंक था किससे? सेलिब्रेटेड सिल्क रूट से। अब ये सिल्क रूट क्या है, तो आप आ, सिंपल समझ लो सिल्क रूट के बारे में कि ये एक ऐसा रास्ता था जिससे सिल्क का व्यापार होता था, ठीक है। चाइना से जो है सिल्क का प्रोडक्ट प्रोडक्शन करके, ठीक है, और एक रास्ता था जिसके थ्रू ये यूरोपियन मार्केट तक पहुंचता था, ठीक है। तो उस रास्ते में अब जो जो रोड आएगा, जो रास्ता लिया जाएगा वो सिल्क रूट था, ठीक है। तो ये काबुल और कंधार जो है इसी सिल्क रूट का पार्ट था, यानी कि यहाँ से सिल्क रूट गुजरता होगा। अब इसके अलावा क्या हुआ, trade in horses was primarily carried on through this road. अब इसी रूट से सिल्क रूट है तो ऐसा नहीं कि सिर्फ सिल्क का व्यापार होगा, बस सिल्क का ज़्यादा व्यापार होता था उस रास्ते से, इसलिए उसका नाम सिल्क रूट रखा गया। हालांकि इसके अलावा और भी चीज़ों का व्यापार होता है, जैसे घोड़े का व्यापार। तो काबुल से कंधार जो लिंक था वहाँ पे घोड़ों का जो है काफ़ी ज़्यादा व्यापार होता था इस रूट से।
इसके बाद जो है सेवनटीन सेंचुरी में जीन बैप्टिस्ट तेवर्नियर एक डायमंड मर्चेंट के मर्चेंट थे, यानी कि डायमंड के व्यापारी थे, हीरे के। ये एस्टिमेट बताते हैं कि हॉर्स का ट्रेड जो है काबुल में लगभग तीस हजार का टर्नओवर था, समझिए हॉर्स ट्रेड में, हॉर्स के व्यापार में, जो कि उस जमाने के हिसाब से काफ़ी बड़ा अमाउंट था, यानी कि बहुत बड़ा अमाउंट। आप खुद समझ लीजिए तीस हजार रुपया, ये कब का बात हो रहा है तो सिक्सटीन सेंचुरी का, यानी कि पंद्रह सौ से लेकर के पंद्रह सौ निन्यानवे के आसपास का। उस ज़माने में थर्टी थाउजेंड एनुअली जो है टर्नओवर होता था इसका। कैमल जो होते थे वहाँ पे, ऊँट जो होते थे वो कैरी करने के काम आते थे ड्राइड फ्रूट, फ्रूट्स, डेट्स यानी कि जो खजूर होते हैं, कारपेट, सिल्क वगैरह को, और इवन जो है इसके अलावा फ्रेश फ्रूट्स को काबुल से सब कॉन्टिनेंट के या जो और भी जगह थे वहाँ पे कैरी करने में काम आते थे। इसके अलावा वहाँ का जो मार्केट था, काबुल कंधार वाला जो मार्केट था, वहाँ पे स्लेब को भी ले आया जाता था। किस लिए? तो बेचने के लिए। गुलामों का बहुत बड़ा मार्केट था, बहुत ही फेमस मार्केट था। मूवीज़ में भी दिखाया गया है, जैसे आप ये लक मूवी देख सकते हैं, संजय दत्त की मूवी है, उसमें भी दिखाया गया है का अफगानिस्तान का काबुल वाला क्षेत्र ये है शायद, जहाँ पे स्लेब्स को खरीदा बेचा जाता है। ठीक है, तो आज के इस लेक्चर में इतना ही। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा तो लेक्चर को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लेक्चर को अपने दोस्तों के ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट लेक्चर के साथ। Thank you for watching, stay tuned with.